Hi everyone this is Janish Khutai Yo from Wisdom Commerce Classes and welcome to video of accounts. Today we are gonna start with sum number 6 which is given to us on page 197. Students 아지 का sum thota सा अलग है ।िस sum में हमें क्या पूचा गया है लास्ट में हमें पूचा गया है कि हमें सिर्फ और सिर्फ विजय का अकाउंट बनाया है । मतलब तीन पार्टनर है उसमें से वह पार्टनर जो मर चुका है सिफ उसी का अकाउंट बनाना है सो मैं बाकी कोई भी अकाउंट नहीं बनाने वाला हूं सो लेट स्टार्ट सबसे पहले कैपिल अकाउंट दिया है अजय संजय विजय तो सिर्फ विजय का अमाउंट हम लिखेंगे विजय के क्रेडिट में बाकी दोनों हम नहीं लिखेंगे क्रेडिटर्स आउटस्टैंडिंग सेल्स यह भी लाइबिटी में जाता है बढ़ हम फिलाल बैलेंशिट नहीं बनाने वाले हैं जिजर्फ फंड तो जिजर्फ फंड का जो अमाउंट रहेगा विजय का जितना प्रॉफिट चेंग रेशियो होगा उसके अकॉर्डिंग नम उसमें डिस्ट्रिबूट कर देंगे डैने बिल्डिंग मोटर लॉरी डेटर्स आड़ीड फॉनिचर बैंक यह सारी चीज़े मैं फिलाल नहीं लिखने वाला हूँ ओके बिकॉस आइं उनली गोई टू कॉंस्टेट अउन विजय कापिल अकाउंट विच इस आस्ट इंदा क्वेस्टिन विजय डाइड न फॉर्स फॉर्लिंग एजिश्मेंट वर मेड तो सबसे बहले क्या हुआ है असेट रिवैल्य हुआ है ओके अब स्ट्रेंट का जो अमाउंट होता है वह भी पार्टनर्स कैपिल में ट्रांसफर होता है मतलब मुझे अकाउंट बनाना पड़ेगा बट सिंस वो लोग ने नहीं पूछा इसने में सिर्फ में बनाऊंगा तो असेट को रिवैल्यू किया है लेंड से लेस हुआ है और रिवैल्यूशन डेट में डालेंगे फाइनली फ़निचर का अमाउंट भी स्ट्रेंट लेस हुआ है तो इसको भी लेस वह सेट करेंगे अमाउंट 2000 को और रिवैल्यूशन में डालेंगे एजिशन नूमबर टू और डेटर्वा गुड ओके तो जब भ को रिवैल्यूशन के डालेंगे तो यह पूरा रिवैल्यूशन अकाउंट हम रफ में बनाने वाला है सिर्फ और सिर्फ घुडविल ऑफ फ्रम वेल्यूट टू टू तैम्स अवरेच ऑफ लास्ट फोर यहस का अवरेच प्रॉफिट निकालना है और उसको मुल्टिप्ला account debit to debit to debt partner जितना भी debt partner उसको हम raise करेंगे तो goodwill account debit to Vijay's account तो हम क्या करेंगे again goodwill account नहीं बनाएंगे सिर्फ विजय का account बना कि विजय की credit में डाल दिएंगे fourth one विजय's shares of profit to be calculated on the basis of average profit of last years so last years का average निकालेंगे और जो भी profit मिलेगा students उसको हम विजय के share से और उसने जितने month survive क्या है कब मरा था 1st August को so April, May, June, July चार महिने की according हम calculate कर लेंगे तो मैं आपको बताऊंगे exactly sum में कैसे calculate करते हैं और वो amount को भी हम कहां डालेंगे students ये विजय का profit है विजय हमारे लिए क्यान हो गया so prepare हमें बोला गया विजय कापिल अकाउंट बनाना है सिर्फ और सिफ showing amount payable to his executor तो वो हम बना देंगे और हम working note बनाने वाले हैं third or fourth adjustment का that's it students thank you so let's start with the sum so starting with the sum students question 6 page 197 in the books of firm what I have done today in this sum is मैंने सिर्फ और सिफ विजय कापिल अकाउंट ही बनाया है students मैंने बाकी पूरा sum नहीं किया है okay so हम आज के इस sum में बाकी सार अकाउंट नहीं बनाएंगे because हमें question में सिर्फ और सिफ विजय कापिल अकाउंट बनाने को बोला गया है so let's start सबसे पहले balance sheet में capital account दिया है नहीं बनाई है मैंने outstanding salary भी live duty में जाता है but i will not write reserve fund okay so reserve fund के लिए मुझे catch a students partners capital का profit and loss ratio अचिये so which is according to the capital ratio तो किया है 6 is to 4 is to 2 among कितना दिया है हमें total reserve fund is 36,000 into 2 upon 6 plus 4 10 10 plus 2 12 ones are six so that comes to 6,000 रुपीज तो यह मैंने rough में किया है so my reserve fund का answer आगया 6,000 रुपीज buy reserve fund account amount दाएगा 6,000 रुपीज next is students इसके बाद क्या आएगा land and building motor lorry data's already furniture bank दिया हुआ है but i will not be writing anything because हमने balance sheet नहीं बनाई है विजे डाइडर फॉर्ट ऑगस्ट 2019 and the following adjustment were made सबसे पहले asset to be revalued अच्छा तो हमें students यहां पर है मैं revaluation account भी क्या कर रहा हूँ रुप में बनाने वाला हूँ revaluation account रिवैलुएशन account आपको board exam में भी रफ में बनाना है अगर आपको सिफ और सिफ जो partner मर गया उसका account बनाने को बोला है तो सबसे रहे land and building 88,000 so question में land and building 80,000 दिया है तो increase हो गया 8,000 से increase हो गया तो add to asset और second effect क्या करेंगे revaluation में देंगे 8,000 यह तो बहुत अच्छी बात है asset बढ़ गया so credit side credit all incomes and gains next is motor lorry 36,000 so motor lorry की value students कम हो गई है कितने से कम हो गई 4,000 से कम हो गई है तो इसका second effect debit side देंगे debit or loss and expenses furniture 34,000 furniture भी students क्या हो गया हमारा less हो चुका है 2,000 रुपीस से less हो चुका है तो इसको debit में लिखेंगे so यहा पर हमारा address number 1 हो चुका है moving forward to address number 2 लिखा है all data's were good अच्छा जभी भी all data's were good बोलेंगे तो हम क्या करते है rdd ko nil कर देंगे और जो rdd का amount है मतलब जो हमारा खर्चा होने वाला था वो अब नहीं होने वाला है तो यह बहुत अच्छी बात है तो हम उसको क्या करेंगे credit मिडालेंगे खर्चा ना होना भी अच्छी बात होती है तो इसको हम क्या करेंगे students credit side डालेंगे okay so यह मेरा revaluation account मैंने rough में बनाया है इसको मैं फिलाल side में रख रहा हूँ moving forward to address number 3 students क्या बोला था goodwill of the firm valued at two times अच्छा अब हमें students क्या करना है goodwill का working note बनाना होगा because हमें question में बोला है कि working note बनाना compulsory उसके marks मिलने वाल है so working note सबसे first लिखा हुआ है calculation of goodwill so goodwill कितना बोला है students हमें let's check the question it says goodwill of the firm valued at two times so multiply by two करेंगे of the average profit okay so सबसे बहले average profit निकालना है हर बार की तरह so average profit का formula क्या है students so that is total profit upon number of years so total profit upon number of years हमें कितने years का profit दिया हुआ students let's check हमें चार साल का पिछले चार साल का profit दिया हुआ है so that is 12,000 plus 24,000 plus 24 24 हो गया फिर 14,000 14,000 and plus 14 के बात कितना दिया है 22,000 so let's see कितना होता है और हम क्या करेंगे इसको divide by 4 कर देंगे so 12 plus 14 24 36 46 50 60 72 so 72,000 और इसको divide by 4 करेंगे which comes to how much 1 जा और 3 8 32 तो 18 जा 18,000 रुपीज हमारा क्या है students average profit आया बट गुडविल कितना है students हमारा गुडविल is 2 times बोला हुआ है 2 times the average profit 2 times the average profit okay 2 times the average profit हम क्या करेंगे 18,000 multiply by 2 करेंगे which comes to how much 36,000 36,000 हो गया students अब इस 36,000 को हमारे पुरे फुर्म का गुडविल मिल चुका है but I don't want पुरे फुर्म का गुडविल तो मैं क्या करूंगा सिर्फ और सिर्फ विजे का शेयर फाइंड करूंगा विजे शेयर तो विजे का शेयर कितना है students let's see देखो 2 upon 12 हमारे बाइकन से 1 upon 6 है विजे का शेयर कितना है 1 upon 6 है so I'll see I'll write over here 36,000 into 1 upon 6 which comes to how much 6,000 रुपीज 6,000 रुपीज राइगा so Goodwill के debit में और विजे के credit में विजे के credit में लिखेंगे फिलाल हम विजे के credit में लिखेंगे फिलाल हम विजेज आपिटल अकाउंट और अमांट दिया हुआ 6000 जो हमने अब जीज़श्ट फाइंड किया moving forward to edgedus No.4 which says विजे's share of profit to be calculated on the basis of average profit of last three years so again हम लोग को पिछले last 3 साल का निकालना होगा so हम क्या करेंगे working note बनाएंगे हमारा working note number 3 हो गया so हम यहाँ पर लिखेंगे calculation करेंगे calculation किस सिसा करेंगे calculation of share of profit of विजय okay सबसे पहले strength पूरे firm का profit total profit कितना दिया हमें total profit कितना बोला है total profit हमें बोला है average profit of 3 years हमें क्या बोला है total profit is equal to क्या है average profit of average profit of 3 years last 3 years okay so average profit last 3 years का कितना तर्ष्टविंस let's see the amount 24 14 or 22 24,000 plus 14,000 plus 22,000 तो divide by क्या करेंगे average निकालना तो 3 कर देंगे 3 है तो 20 plus 4 14 34 38 48 58 और 60 so 60,000 divided by 3 which comes to 20,000 so 20,000 हमें क्या मिला है प्रॉफिट मिला है क्या प्रॉफिट मिला है पिछले हमें इस साल का प्रॉफिट मिला है 20,000 पूरे firm का बट हमें का फाइन करना है सिर्फ विजेश शेर अडमान निकान पिम प्रॉफिट मिला प्रॉफिट मिला पिंदी शेथ खोश्य इंग कते हैं so now 1s are 3s are so 6s are कितना होता है तो अब इसको क्या करेंगे this is 10,000 and this is 3 so 10,000 divided by क्या करेंगे 9 करेंगे so let's calculate 10,000 divided by 9 कितना होता है 10,000 और मुझे divided by 9 करना है divided by 9 so 9 1s are 9 1 0 1 तो ये क्या होगा 1 0 1 0 1 फिर बचेगा 1 तो 0.111 आएगा so हम क्या कर रहें 4 times 1 आ रहे 4 times 1 आ रहे so that is my profit of Vijay 4 times मेरा 1 आ रहे so अब मैं यहाँ पर लिखूंगा मैं क्या नाम दूंगा हर एक समय अब तक मैंने कलता क्या नाम दिया था by profit and loss suspense account by profit and loss suspense account ये उसका profit है अब तक 4 महने का चॉपल 1 और यहाँ पर हमारा स्टुएंस सम हो गया complete addition no 5 सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मिशन है so let's close this let's close this 20,000 plus 6 कितना होगा 26 32 and this comes to 33,000 so 33,000 so 20 okay स्टुएंस अभी एक जो लास्ट चीज हमारी बच्छी है स्टुएंस क्या किया था हमने revaluation निकाल दा था क्या यह revaluation में से कुछ amount partners capital में जाता है of course जाता है students so let's see अगर हम revaluation लोश करेंगे which side is heavy देखो students is it debit side or credit side तो हमारा credit side हवी है क्रेट का amount कितना है 12,000 अब 12 मैंसे कितना करेंगे 4 और 6 तो 12,000 में से 6,000 करींगे मतला हमारा कितना बचा सिर्फ और 6,000 बचा ये 6,000 हमारा क्या था प्रॉफिट था और 6,000 को हम क्या करेंगे फिर से विजय का शेर 6,000 इंटो विजय का शेर 1,6 ये वान थाउजन रुपीज सो यह 1,000 हम यहां पर क्या लिखेंगे बाई नेट प्रॉफिट ब्रॉट डाउन करेंगे और अमांट रहेंगा 1000 रुपीज तो लेट्स कैल्कुलेट नौ अब हमारे यह सम हो गया है कंपलीट स्टुडेंट्स 20 प्लस 6 26 32 33 34 34 तो 34000 ट्रिपल वन यहां भी लिखेंगे विजै एक्जिकुटर्स राख से लोन अकाउंट यह उसके लोन अकाउंट में चला जाएगा और यहां पर हमारा स्टुएंट्स क्या हो गया पूरा का पूरा सम हो गया फिनिश स्टुडेंश हम सिर्फ अंडे लाइन करींगे इस पार्ट को अब अच्छे से अर्ड़ अच् नो बता दिया है, so this is one thing, and the other thing is this, so हमने पूरा का पूरा सम कम्लीट किया, students, thank you so much, nice, bye.